इस एडवेंचरस कहानी की शुरुआत तब से होती है जब हम इंसान बंदर यानि की एप्स हुआ करते थे हम इंसानों ने तो अभी तक डेवलप करना स्टार्ट भी नहीं किया था जिससे की उन सारे एप्स की संख्या बहुती जादा कम हो जाती है अब हमें यहाँ दो एप्स की ग्रूप को एक दूसरे से लड़ते भी दिखाया जा रहा था उन में से एक ग्रूप का लीडर काफी बड़ा और ताकतवर होने के कारण दूसरे ग्रूप को मार कर यहां से भगा देता है दूसरे ग्रूप के एप काफी कमजोर होने के कारण एक कुने में जाकर छोब जाते हैं और तब जाकर उन्हें ऐसास हो रहा था कि इस तरीके से वो कभी सर्वाई भी नहीं कर पाएंगे। अब वो सारे एपस जब सो कर उठते हैं, तभी उन्हें चटान के पास एक बहुती लंबी चीज खड़ी वी दिखाई दी थी। वो अंजानी चीज एकड़ 90 डिगरी एंगल पर सीधे खड़ी होती है, पर ये क्या थी और कहां से आई ये किसी को भी अंदाजा नहीं था। अब यहाँ पर पता नहीं कि वो सारे एपस उस अनोखी चीज को देखकर उसके पास जाने लग जाते हैं। एप ने मरे वी एक जानवर की हड़ी उठा ली और हड़ी को एक हतियार की तरह यूज़ करने लगा ये पहला स्टेप होता है जहां से एप अपने दिमाग को डेवलप करना स्टार्ट कर दे रहे थे जैसे लग रहा था कि उस मुनोलित स्ट्रक्चर नहीं इन सभी को एबिलि साहरी बन चुके थे उन्हें तब से अपने खाने पीने की टेंशन लेनी की कोई जरुवत ही नहीं थी अब उन एपस का ग्रूप हड़ीयों को हतियार बना कर उस दूसरे ग्रूप के पास आ गया था वो एपस तो देखते ही देखते हड़ीयों की मजद से दूसरे उपर भी उनका ही राज होगा यहां से एपस और इंसानियत की डेवलप होनी की शुरुवात हो चुकी थी एपस जिनकी पास जरा भी टेक्नलोजी नहीं थी इतने सालों में एपस इंसान में करन्वर्ट हो गये और टेक्नलोजी की उचायों को छूलिया अब इंसान से प्र अब हमें यहां पर फ्लॉइट नाम की एक वेग्यानिक और एस्टरनोट को दिखाया जाता है फ्लॉइट अमेरिकी स्पेस एजिनसी के लिए काम किया करता था और अब उसे एक मिशन के लिए तुरंट मून पर जाना था लेकिन उसकी फ्लाइट थोड़ी सी लेट होने के क चारण वो वहीं पर रुक कर कुछ रशियंस से बात करने लग जाता है उन रशियंस में से एक आदमी फ्लॉइट से पूछ रहा था कि मैंने एक अफवा सुनी है कि मून पर जो अमेरिकी बेस है वहां पर एक वाइरस फैल चुका है जो लगातार अंदर जाने वाले एस्ट में मून पर मौजूद उस बेस पर पहुच जाता है जहां अमेरिकी वेग्यानिकों के बीच एक मीटिंग के दोरान फ्लॉइट के बातों से ये पता चला कि अमेरिकी सेनिकों को मून पर एक अजीब तरीके की आकरिती मिली है और अनुमान लगाया जा रहा है कि ये आकरित पिछले कई सौ सालों से मून पर मौजूद है अब दूसरी कोई कंट्री का एस्टरनॉट यहां पर आकर छान भी ना करे इसलिए अमेरिकी मून बेस पर वायरस फैलने की गलत न्यूस फैलाई गई थी और अब यहां फ्लॉइड अपने एस्टरनॉट साथियों के साथ उस टच करके देखते हैं उन्हें भी लगबक कुछ नहीं समझ रहा था कि आखिर यह स्ट्रक्चर है क्या पर जैसे यहां पर थोड़ी सी सूरी की किर्ने मोनोलीत पर पड़ी तभी अचानक उसके अंदर से वाइब्रेशन्स निकलना स्टार्ट हो जाती हैं यह वाइब्रेश और इस पूरे स्ट्रक्चर को चेक करेगा सारी अमेरीकी एजेंसी इस बात का पता लगाने के लिए जोरो सोरो से लग गई थी क्योंकि अगर यह चीजी किसी और कंट्री ने पता कर ली तब उनका नाम इतिहास में सेकेंड रैंक पर आ जाएगा अब कई सालों के मेहनत के पाद इस मिशन को वापस से शुरू किया गया था मूनुलिच से पहली बार जो रिडियेशन निकली थी वो जूपिटर प्लानेट की तरब जाते रहती है इसलिए इंसानों ने एक और एडवांस स्पेस्शिप बनाई जो कि जूपिटर तक अपना सफर तै करेगा स्पेस् पाइंडिंग रखा गया अब हमें उसी स्पेस्शिप में सवार फ्रांक और डेव नाम की दो एस्टरनोट को दिखाया जाता है बाकी एस्टरनोट स्पेस्शिप के स्लिपिंग चेमबर में मौजूद थे क्योंकि जूपिटर तक पहुचने के लिए काफी ज्यादा समय ल मौजूद होता है जिसे की इंसानों के सूच यूशार शक्ती की यूज करके ही बनाया गया था हैल जो की एक एडवांस एई था वो बैग्ग्राउंड में स्पेस्शिप की सारी टेक्नलोजिस को हैंडल करता था अब यहां डेवर फ्रांक अपने हायर सिक्योरिटी ऑफिस रहते हैं कि तुम दोनों इस एई आई पर आँग बन करके भरोसा कर सकते हो क्योंकि इस एई का दिमाग एक बच्चे जैसा है जो धीरे धीरे सारी चीजे सीख जाएगा अब डेवर फ्रांक इसी तरीके से जूपिटर की तरफ अपना सफर तै करते रहते हैं और अब तो व उसे ठीक नहीं किया गया तब एर प्रेशर कम होता जाएगा डेवर फ्रांक अब मजबूरी में स्पेस सूट पैंड कर वो यूनिट ठीक करने के लिए चले जाते हैं पर उन्हें ये पता चला कि यहाँ पर तो कोई भी खराबी नहीं है इसलिए स्पेस शिप में वापस आ प्रेवर को देखकर डेव और फ्रांक को लगने लगा था कि इसमें कुछ खराबी आ चुकी है इसलिए डेव और फ्रांक जल्द से जल्द अपने सीनियर सिक्योरिटी ऑफिसर से बात करके हैल को बंद करने का डिसाइड करते हैं यानि कि डेव और फ्रांक हैल के पूरे सि अलाकी से फ्रैंक को गैस प्रेशर की मदद से स्पेश शिप के बाहर फेग देता है। फ्रैंक स्पेश शिप से काफी दूर जाने की वज़े से अब वो बची नहीं सकता था। साथी साथ हैंल ने उन सारे लोगों का भी लाइफ सपोर्ट सिस्टम बंद कर दिया होता है जो एस्टरनोट स्पेश शिप के अंदर स्लिपिंग चेंबर में मौझूद थे। जब ये सारी बाते डेव को पता चली तब वो तुरन फ्रैंक को बचाने के लिए स्पेश शिप के बाहर चला गया था। भी कंट्रोल नहीं था। इसलिए देव बड़ी आसानी से अंदर घुषने में काम्याब हो गया था। देव तुरन कंट्रोल सिस्टम में आकर हैल के सारे एकसे और स्टोर किये गए सारे डेटाज डिलीट करने लग जाता है। जिससे के हैल भी थोड़े ही देर में पूरी देटास क्लियर कर दिता है और हैल को मार दिता है। अब डियो को यहाँ पर अपनी सीनियर आफिसर फ्लॉइट का रिकॉर्डेंड मेसेज मिल रहा था। जिसमें कि वो मोनोलीट स्ट्रक्चर के बारे में बता रहे थे। दरशल ये मोनोलीट स्ट्रक्चर कहां से आया था ये किसी को पता नहीं था लेकिन ये बात कंफर्म थी कि इसके आसपा सरेने पर इंसानी प्रजाती और कोई भी चीज डेवलप होने लग जाती है। यानि कि एक तरीके से मोनोली स्ट्रक्चर हमारी इंसानी सब्वेता के लिए काफी मददगार साबित हो सकता था। देव देखता है कि जूपिटर प्लानेट के ओर्बिट में एक और बड़ा सा स्ट्रक्चर है और वो और कुछ नहीं बलकि तीसरा मोनोलीट था। पहला मोनोलीट स्ट्रक्चर अर्थ पे दिखा था दूसरा मोनोलीट स्ट्रक्चर मून पे और तीसरा वाला यहां जूपि की गती इतनी ज़्यादा हो गई थी कि वो speed of light को match कर ले रही थी डेव को कुछ नहीं समझता कि आखिर वो कहां जा रहा है चारो तरफ अजीब तरीके के structures बनते ही जा रहे थे डेव को तो ऐसा लग रहा था कि वो किसी black hole में खिचा चला जा रहा है और डूसरी dimension में आ चुका है और ये बात पूरी तरीके से सच भी थी डेव मौझूद था एक अलगी dimension में जो इंसानों ने अभी तक discovery नहीं की होती पर तबी थोड़ी दिर बाद डेव की spaceship अचानक से रुख जाती है डेव कुछ ने समझ पा रहा था कि उसके सथ हुआ क्या इसलिए वो अपने spaceship का द अचानक से बढ़ने लगी है वो तो धीरे धीरे बुढ़ा होता जा रहा था जिसका मतलब ये होता है कि दूसरे dimension में आने के बाद यहां का time structure भी एकदम से change हो जाता था यानि अर्थ का एक दिन यहां पर कई साल के बराबर हो सकते थे इसलिए डेव को वहां पर आये कुछ मिनट उए थे लेकिन उसकी age काफी तेजी से बढ़ चुकी थी अब कुछ घंटो बाद ही हमें डेव एक बैट पर लेटा हुआ दिखाए देता है जो इतना जादा बुढ़ा हो चुका था कि जैसे वो मरने वाला हो अब हम डेव के ठीक सामने वही चौथा मोनोलीत का structure दे जैसे ही डेव की बाड़ी से टच होता है तब ही अचानक डेव की बाड़ी एक रोशनदार गोले में कनवर्ट हो गई थी जिसके अंदर एक छोटा सा बच्चा दिखाई देता है ये और कोई नई बलकि डेव का पुना जनम था जिसकी लाइफ खत्म हो चुकी होती है और इक नए सीरे से शुरू होती है डेव उसी सरकल के अंदर मौजूद होता है पर वो अपनी आखों से प्रिट्वी को देख सकता था यानि कि डेव अब वापस प्रिट्वी पर चले जाएगा जो अभी के इंसानों से इतना जादा इंटेलिजेंट होगा कि पूरी इंसानी स सब्यता बदल जाए और सायच से ये मोनोले स्ट्रक्चर इसी तरीके से काम किया करता था अब तक जितने भी स्ट्रक्चर दिखाये गए हैं वो सायच से इंसानी सब्यता को डेवलप करने में मदद कर रहे थे हो सकता है कि इन स्ट्रक्चर को किसी advanced civilization ने भेजा होगा या फ बूलना मत और अगर आपको मेरा एक्स्पिनिशन एक परसंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चानल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई